हेलो दोस्तों, लास्ट लेक्चर में हम gas refrigeration system के बारे में डिस्कस कर रहे थे, उसी डिस्कशन को आगे बढ़ाते हैं। इसमें पढ़ते हैं अब कि compressor की isentropic efficiency क्या होगी और turbine की isentropic efficiency क्या होगी। turbine expander को ही turbine भी बोल सकते हैं, इसलिए या तो turbine कह लो या expander कह लो, एक ही बात है। तो यहां पर इसको पढ़ते हैं। इसमें पहले सबसे पहले हम gas refrigeration system का वही टीएस डायग्राम बना लेंगे। gas refrigeration system में जो हमने बनाया था टीएस डायग्राम, सपोज करो ये टी है और ये एस है। टीएस डायग्राम आपका कैसे बन रहा था, इस टाइप से आपका टीएस डायग्राम था। ये प्रोसेस वन टू थ्री एंड फोर, ये चार प्रोसेस थी। वन टू टू प्रोसेस जो हो रही थी वो कंप्रेशन compressor में हो रही थी, इसको आइसेंट्रोपिक कंप्रेशन कहा था। Two to three process constant pressure process थी, कांस्टेंट प्रेशर हीट रिजेक्शन थी। थ्री टू फोर जो प्रोसेस थी वो आइसेंट्रोपिक एक्सपेंशन थी, और फोर टू वन प्रोसेस जो थी वो थी कांस्टेंट प्रेशर हीट रिजेक्शन। अब इसमें देखते हैं, देखो टू टू थ्री जो प्रोसेस थी वो थी आपकी कांस्टेंट प्रेशर हीट रिजेक्शन, यानी कि टू से थ्री तक सारे के सारे जो पॉइंट है वो सारे के सारे क्या होंगे, कांस्टेंट प्रेशर पे होंगे। इस लाइन में ये लाइन ही कह सकते हैं, टू टू थ्री वाली जो लाइन है ये लाइन में प्रेशर कांस्टेंट होगा, या कह सकते हैं कि टीएस डायग्राम में ये आपकी कांस्टेंट प्रेशर लाइन है, टू टू थ्री वाली भी और फोर टू वन वाली भी। तो इस लाइन पे हम लिख सकते हैं कि pressure P two equal to P three equal to constant, ये प्रेशर कांस्टेंट है। और इस लाइन पे, ये जो लाइन है इस पे क्या होगा, P one equal to P four equal to constant, इस लाइन पे ये दोनों प्रेशर सेम होंगे। अब इसमें देखते हैं कि वन टू टू जो प्रोसेस हो रही थी वो थी आपकी रिवर्सिबल एडियाबैटिक या आइसेंट्रोपिक एक्सपेंशन, और आपको पता है कि रियल में रिवर्सिबल प्रोसेस एग्जिस्ट नहीं करती। क्यों नहीं करती? क्योंकि फ्रिक्शन कभी भी जीरो नहीं होता। तो एक्चुअल प्रोसेस जो थोड़ी सी डिफरेंट होती है, एक्चुअल प्रोसेस कैसे आएगी, एक्चुअल प्रोसेस आएगी आपकी इस टाइप से। ये एक्चुअल प्रोसेस हुई, ये सपोज करो टू आर पॉइंट है रियल वाली प्रोसेस के लिए, one to two real process ऐसे हो रही है। अगर one to two real process ऐसे हो रही है तो आइसेंट्रोपिक वाली प्रोसेस को टू एस लिख लेते हैं, वन टू टू एस ये वाली प्रोसेस थी। तो रियल प्रोसेस थोड़ी सी अलग होगी, ये वाली आइसेंट्रोपिक प्रोसेस है और यहां से भी देखो थ्री टू फोर जो प्रोसेस थी, थ्री टू फोर जो प्रोसेस थी वो आइसेंट्रोपिक, आइसेंट्रोपिक एक्सपेंशन या फिर रिवर्सिबल एडियाबैटिक एक्सपेंशन था। तो इसको आइसेंट्रोपिक वाले को एस लिख सकते हैं। और एक्चुअल प्रोसेस जो होगी वो थोड़ी सी डिफरेंट होगी, तो डिफरेंट जो प्रोसेस होगी वो एक्चुअल वाली, रियल वाली कह सकते हैं। This point is four R. तो ये वाली थ्री टू फोर आर वाली जो होगी, आर मतलब रियल, थ्री टू फोर आर वाली जो प्रोसेस होगी वो रियल प्रोसेस होगी। ओके, तो ये जो वन टू टू एस वाली प्रोसेस है और ये वाली प्रोसेस है, ये दोनों प्रोसेस कौन सी है? रिवर्सिबल एडियाबैटिक। इसको रिवर्सिबल एडियाबैटिक या आइसेंट्रोपिक भी बोलेंगे। और जो ये वाली प्रोसेस है, देखो ये रियल वाली प्रोसेस है। अब इस प्रोसेस में, इस प्रोसेस में जो one two two R real वाली प्रोसेस हो रही है, क्योंकि ये रिवर्सिबल एडियाबैटिक नहीं है, तो आप वो फॉर्मूला जो था कौन सा, T two R by T one is equal to P two by P one raise to power gamma minus one by gamma, ये अप्लाई नहीं कर सकते हैं। ये वाला फॉर्मूला यहां पर हम अप्लाई नहीं कर सकते हैं। ओके, तो अब एक्चुअल प्रोसेस में और आइसेंट्रोपिक प्रोसेस में थोड़ा सा डिफरेंस है, और इसी डिफरेंस को काउंट करती है आपकी isentropic efficiency. तो compressor के केस में देख लेते हैं पहले, compressor isentropic efficiency of compressor क्या होगी। देखो isentropic efficiency of compressor होगी isentropic work, isentropic work divide by actual work. इसको आप डिफाइन भी कर सकते हो कैसे, it is the ratio of isentropic work to the actual work. अब आइसेंट्रोपिक वर्क कब होगा, जब प्रोसेस क्या होगी, वन से टू एस तक होगी। आइसेंट्रोपिक प्रोसेस कब होगी, जब वन से टू एस होगी। तो आइसेंट्रोपिक वर्क कैसे आएगा, H two S minus H one, ये आएगा आइसेंट्रोपिक वर्क। और रियल कब होगी, जब प्रोसेस कहां से कहां तक होगी, वन से टू आर तक। तो एक्चुअल वर्क या रियल वर्क कब आएगा, जब H two R minus H one होगी। जब ये प्रोसेस क्या होगी, H two R minus H one, तो यानी कि ये वाला work H two R minus H one, ये रियल वाला वर्क आएगा, एक्चुअल वाला वर्क आएगा। बट यहां पे आइसेंट्रोपिक वर्क हो या आइसेंट्रोपिक प्रोसेस हो या फिर आपकी रियल प्रोसेस हो, जो वर्किंग सब्सटेंस है, जो आपका फ्लूइड ले रहे हो आप इसमें, वो क्या है, एयर। और एयर क्या है आपकी, आइडियल गैस है। एयर क्या है, आइडियल गैस है। तो आइडियल गैस के लिए for an ideal gas, आइडियल गैस के लिए H की वैल्यू को आप CPT लिख सकते हैं। H को क्या लिख सकते हैं? CPT। अगर CPT लिख सकते हैं तो यहां से ऊपर दोनों जगह से CP को कॉमन लिख लेंगे, तो ये आपके पास आएगा T two S minus T one divide by CP into T two R minus T one. CP से CP cancel हो जाएगा, तो नीटा C की वैल्यू, isentropic efficiency की वैल्यू आएगी T two S minus T one divide by T two of real minus T one. ये आई isentropic efficiency of compressor. But हमने यहां पे ये देखा जो रियल वाली प्रोसेस है उसके लिए तो ये नहीं लगा सकते हैं ये फॉर्मूला, बट आइसेंट्रोपिक वाली के लिए लगा सकते हैं। तो हमारे पास एक फॉर्मूला और आ जाएगा यहां से, T two S by T one is equal to, suppose कर लेते हैं वहां पर प्रेशर है P two S, P two S by P one raise to power gamma minus one by gamma. But इस लाइन पे P2 भी सेम है, P3 भी सेम है और ये टू आर पॉइंट भी इसी लाइन पे है, तो इसका मतलब यहां पर P2S भी सेम होगा। तो P2S को आप P2 लिख सकते हो। P2S को क्या लिख सकते हैं? P2, P2 by P1 raise to power gamma minus one by gamma. और P2 by P1 क्या था? प्रेशर रेशो, इसी को लिख सकते हैं RP, pressure ratio, RP raise to power gamma minus one by gamma. तो यहां से हम लिख सकते हैं T two S by T one is equal to P two S by, sorry, T two S by T one equal to R P raise to power gamma minus one by gamma, ये हम यहां पर लिख सकते हैं। ओके, ये तो हुआ compressor का। अब देखते हैं isentropic efficiency किसकी, टर-, इसकी turbine की या expander की। तो expander, एक्सपेंशन प्रोसेस कहां हो रही है? थ्री टू फोर। expander में जो प्रोसेस हो रही है वो हो रही है थ्री टू फोर। तो, अ, isentropic efficiency of turbine is equal to, इसका फॉर्मूला होता है it is the ratio of actual work, actual work to the isentropic work. It is the ratio of actual work to the isentropic work. अब दोनों को एक साथ भी हमने इसीलिए पढ़ा था ताकि दोनों को रिलेट कर सकें। देखो जब compressor की isentropic efficiency लिखी थी तो आइसेंट्रोपिक वर्क ऊपर आया था, isentropic work by actual work, और जब turbine की लिखी है तो actual work by isentropic work है। तो ये डिफरेंस क्यों है, ये डिफरेंस पढ़ते हैं। ओके, इसमें हम एक एग्जांपल ले लेते हैं। एग्जांपल क्या ले लेते हैं? मैकेनिक्स का एग्जांपल जो आपने पहले पढ़ा होगा।
सपोज करो एक सरफेस के ऊपर एक ब्लॉक है, सेम ब्लॉक है, आपने इस डायरेक्शन में फोर्स लगाया इसके ऊपर, एक बार आपने इस डायरेक्शन में फोर्स लगाया, इस डायरेक्शन में अगर फोर्स लगाएंगे तो फ्रिक्शन फोर्स इस डायरेक्शन में लगेगा, दिस इज फ्रिक्शन फोर्स। और जब आप इस डायरेक्शन में फोर्स लगाएंगे, क्या फ्रिक्शन फोर्स अभी भी इस तरफ लगेगा? नहीं, फ्रिक्शन फोर्स कहां लगेगा? इस डायरेक्शन में। तो फ्रिक्शन फोर्स हमेशा ओपोज करता है, यानी कि हमारा हमेशा नुकसान करता है। हम चाहे इधर जाएं तब भी दूसरी साइड लगेगा, और अगर हम डायरेक्शन चेंज कर देते हैं इसकी तब भी हमारे ऑपोजिट लगेगा। तो फ्रिक्शन फोर्स हमेशा नेगेटिव में रहता है, तो आपको हमेशा इसकी वजह से नुकसान होता है। यहां पर भी जो एक्चुअल प्रोसेस और रियल प्रोसेस का डिफरेंस है वो किसकी वजह से आ रहा है? कुछ ना कुछ फ्रिक्शन है उसकी वजह से आ रहा है। तो हो क्या रहा है, जब हम compressor में, जब हम compressor में वर्क दे रहे हैं, हम उसको वर्क दे रहे हैं, तो नुकसान किसका होना है? हमारा ही होना है। तो जब हम उसको वर्क दे रहे हैं तो हमें वर्क, एक्चुअल वर्क ज्यादा देना पड़ेगा आइसेंट्रोपिक वर्क से। क्या होगा? हमें एक्चुअल वर्क ज्यादा देना पड़ेगा आइसेंट्रोपिक वर्क से। तो एक्चुअल वर्क ज्यादा होगा और आइसेंट्रोपिक वर्क कम होगा। एफिशिएंसी तभी तो कहेंगे ना कि, आ, ये वैल्यू कम होगी और ये वैल्यू ज्यादा होगी, तभी तो एफिशिएंसी हमारी लेस देन वन आएगी। अब सेकंड कंडीशन की बात करते हैं, जब यहां पर turbine वाला वर्क था थ्री टू फोर, उस टाइम पे भी नुकसान किसका होना है? नुकसान अल्टीमेटली हमारा ही होना है फ्रिक्शन की वजह से। तो जब हमें वर्क मिल रहा था, जब हमें वर्क मिल रहा था, हमें मिल कौन सा रहा था? एक्चुअल वर्क। हमें मिल कौन सा वर्क रहा था? Actual work. तो जो हमें मिल रहा था ना वो हमें कम मिलेगा, किससे? आइसेंट्रोपिक से। आइसेंट्रोपिक वर्क ज्यादा होगा और एक्चुअल वर्क कम होगा, तो इसलिए ज्यादा वाली वैल्यू नीचे आएगी और एक्चुअल वाली वैल्यू, कम वाली वैल्यू ऊपर आएगी। तो इसलिए ये डिफरेंस है। फ्रिक्शन की वजह से यहां पर हमें एक्चुअल वर्क ज्यादा देना पड़ रहा है compressor में, compressor में हमें एक्चुअल वर्क ज्यादा देना पड़ रहा है, और उसी फ्रिक्शन की वजह से turbine में हमें एक्चुअल वर्क कम मिल रहा है। जब हमें मिलेगा, हमारा फायदा होना था, जब हमें मिलेगा तो क्या होगा, वो हमें कम मिलेगा। आया समझ में? इजी है। तो अब इसको देख लेते हैं। turbine की एफिशिएंसी होती है एक्चुअल वर्क। अब इसमें थ्री टू फोर जो प्रोसेस है, एक्चुअल वाली कौन सी है? थ्री टू फोर आर, तो इसको लिखेंगे H three minus H four real वाली। एक्चुअल कौन सी है? रियल वाली। और आइसेंट्रोपिक वर्क कब होगा? जब थ्री से फोर एस पर होगी प्रोसेस, तो H three minus H four S ये होगी रियल वाली। तो यहां से हमारे पास ये फॉर्मूला आया। टेम्परेचर की टर्म में भी चेंज कर सकते हो, कैसे? एच हमें पता है सीपीटी होती है आइडियल गैस के लिए।
For an ideal gas H is equal to CPT, तो नीटा टी को डायरेक्टली लिख लो क्योंकि सीपी से सीपी कैंसिल हो जाएगा। T three minus T four R divide by T three minus T four S. ये हुआ हमारे पास turbine, turbine की isentropic efficiency. ऐसे ही जो थ्री टू फोर वाली प्रोसेस है, ऐसे ही थ्री टू फोर वाली प्रोसेस है, उसके लिए भी हम वो वाला फॉर्मूला लगा सकते हैं। कौन सा? T three by T four S isentropic वाले के लिए लगा सकते हैं, रियल वाले के लिए नहीं लगा सकते। T three by T four S इसको लिख सकते हैं P three by P three by P four S raise to power gamma minus one by gamma. अब पी थ्री, पी थ्री किसके इक्वल है? यहां से देखो पी थ्री किसके इक्वल है? पी टू के इक्वल, तो पी थ्री को लिख लेंगे P two. But P four S जो है, पी फोर एस यहां पर पी वन और पी फोर कांस्टेंट है इस पूरी लाइन पे। देखो फोर पॉइंट भी इसी लाइन पे है, तो जो पी थ्री और पी वन और पी फोर है वो वैल्यू क्या है? सेम है। तो पी फोर एस की जगह क्या लिख सकते हैं? P one raise to power gamma minus one by gamma. और P two by P one यहां पर भी लिखा था हमने, पी टू बाय पी वन क्या होता है? प्रेशर रेशो आर पी। तो यहां पर लिख सकते हैं T three by T four S is equal to R P raise to power gamma minus one by gamma. ये हम लगा सकते हैं, बट ये रियल वाली प्रोसेस के लिए नहीं लगा सकते। तो ये हुई, ये हुआ isentropic efficiency का कंसेप्ट, चाहे वो compressor के लिए हो या turbine के लिए हो। अब क्वेश्चन डिस्कस कर लेते हैं। देखो क्वेश्चन आपका एक गिवन है, in a gas refrigeration cycle temperature at inlet and exit of expander are 300 kelvin and 200 kelvin. और क्या गिवन है? Assuming compression and expansion to be isentropic, find COP. इसकी सीओपी निकालनी है। तो पहली तो हमारी एक समस्या दूर होगी कि कंप्रेशन एंड एक्सपेंशन क्या है, आइसेंट्रोपिक है, तो हम वो फॉर्मूला यूज कर सकते हैं जो आइसेंट्रोपिक कंप्रेशन एंड एक्सपेंशन के लिए था। बट हमें यहां पर यह नहीं पता कि ये टेम्परेचर कौन से हैं, जो 300 केल्विन और 200 केल्विन गिवन है, ये टेम्परेचर कौन से है। तो अभी मैं आपको एक बार समझा देता हूं, लेकिन बाद में आपको पता होना चाहिए कि ये टेम्परेचर कौन से है। क्वेश्चन पढ़ते ही आपके दिमाग में आ जाना चाहिए कि ये टेम्परेचर कौन सा है और ये टेम्परेचर कौन सा है। तो इसको देखते हैं, सिमेटिक डायग्राम बनाते हैं। सिमेटिक डायग्राम कौन सा वाला, जो सबसे पहले हमने जिसमें सारे कंपोनेंट्स बनाए थे, ये compressor, compressor, फिर उसके बाद क्या था, कूलर, compressor के बाद कूलर, कूलर के बाद expander, एंड expander के बाद रेफ्रिजरेटर।
और इसके बाद फिर से compressor में। ये पॉइंट जहां पर compressor में एंट्री हो रही है ये था वन, और जो compressor से एग्जिट के बाद का पॉइंट था ये था टू, कूलर के बाद का पॉइंट था थ्री, और फिर expander के बाद का पॉइंट था फोर, और रेफ्रिजरेटर के बाद का पॉइंट फिर से वन, ये वन ही है। ओके, तो ये हमारा सिंपल डायग्राम हो गया। इसको टीएस डायग्राम भी बना सकते हैं आप साथ में इसका। This is TS diagram, और जो डायग्राम था हमारा वो कुछ इस टाइप से था। ये हो गया टीएस डायग्राम वन टू थ्री फोर। अब कोई भी टेम्परेचर आपको गिवन हो तो उसके लिए देख लेते हैं। देखो compressor में इनलेट से पहले वन है और इनलेट के बाद टू है, तो यानी कि वन टू टू जो प्रोसेस हो रही है ये प्रोसेस किसमें हो रही है? Compressor में। ये प्रोसेस हो रही है compressor में। फिर टू से थ्री जो प्रोसेस हो रही है वो हो रही है कूलर में, तो टू टू थ्री प्रोसेस किसमें हो रही है? कूलर में। फिर थ्री से फोर प्रोसेस किसमें हो रही है? Expander में। थ्री से इनलेट हो रहा है expander में और फोर पे एग्जिट हो रहा है, तो ये वाली प्रोसेस किसमें हो रही है? Expander में। उसके बाद फोर टू वन प्रोसेस किसमें हो रही है? रेफ्रिजरेटर में। ये वाली प्रोसेस रेफ्रिजरेटर। तो आपको ये पता होना चाहिए कि वन टू टू प्रोसेस कहां हो रही है, टू टू थ्री प्रोसेस कहां हो रही है, थ्री टू फोर प्रोसेस कहां हो रही है और फोर टू वन प्रोसेस कहां हो रही है। अब आ जाते हैं क्वेश्चन पे। ये डायग्राम आपको क्वेश्चन में बनाने की जरूरत नहीं है, बट, बट आपको पता होना चाहिए टेम्परेचर कौन से है, ये हमने समझने के लिए बना लिया है। ओके, अब क्वेश्चन देख लेते हैं। In a gas refrigeration cycle the temperature at inlet and exit of expander are 300 kelvin and 200 kelvin. यहां पर रिस्पेक्टिवली भी आना चाहिए, रिस्पेक्टिवली, यानी कि कंप्रेस जो expander है उसके इनलेट पे 300 केल्विन है। Expander का इनलेट, expander इनलेट कहां हो रहा है? यहां से इनलेट हो रहा है, यानी कि इस पॉइंट का आपको टेम्परेचर गिवन है 300 केल्विन। ये पॉइंट कौन सा है? 3 पॉइंट। यहां पर भी देख लेते हैं, ये expander प्रोसेस है वो थ्री टू फोर, तो इनलेट कहां होगा? यहां पर इनलेट होगा expander में और इस पॉइंट पे एग्जिट होगा। 3 पॉइंट पे इनलेट होगा और 4 पॉइंट पे एग्जिट होगा, यानी कि expander इनलेट का मतलब टी थ्री आपको गिवन है। Expander, expander inlet temperature of expander 300 kelvin, तो T three is equal to 300 kelvin. और expander के एग्जिट पे, एग्जिट पे कितना गिवन है? 200 केल्विन। एग्जिट पे गिवन टेम्परेचर है 200 केल्विन। एग्जिट कहां होगा? 4 पॉइंट पे। इसका मतलब T4 आपको गिवन है 200 केल्विन। T3 आ गया आपके पास और T4 आ गया। अब सीओपी, सिंपली बहुत छोटा सा क्वेश्चन है, सीओपी का फॉर्मूला हम लगा सकते हैं। COP is equal, is equal to 1 by T three by T four minus one, यही होता है। COP is equal to one by T three by T four minus one. इसमें वैल्यू पुट कर देंगे, वन बाय टी थ्री की value three hundred divide by two hundred minus one, ये टू जीरो से टू जीरो कैंसिल हो जाएगी, यानी कि one by three by two minus one, one by three by two minus one, three by two minus one करेंगे तो कितना आ जाएगा? वन बाय टू। एलसीएम लेके चेक कर सकते हैं आप, एलसीएम लोगे तो टू यहाँ पे three minus two one, one by two, तो ये हुआ one by one by two, one divide में वन बाय टू है और ये क्या हो जाएगा, ऊपर जाके उल्टा हो जाएगा वन बाय टू, तो यानी कि सीओपी आपके पास आएगी टू। सिंपली सीओपी की कोई यूनिट नहीं होती है, सीओपी की वैल्यू टू।